Welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चार ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में जो आने वाला वीक होगा, इनके नाम हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर बड़े ब्रेकआउट्स इन स्टॉक में हमें देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें होंगी इन इस वीडियो में, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, जो हमारा BREAKOUT STOCKS हैं उनमें सबसे पहला स्टॉक होगा redington लिमिटेड। redington लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक ने पिछले ट्रेडिंग सीजन अच्छे रिटर्न्स दिए थे। यहाँ पर अगर बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सीज़न इसने क्लोजिंग दी थी 177.60 रुपीज़ के अराउंड। वही बात करें तो अच्छा मोमेंटम देखने को हमें मिला था, 1.40 रुपीज़ तक की एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी 0.79% के हिसाब से। तो गाइस, यहाँ पर क्या स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स आने वाले वीक में हो सकते हैं? तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे इसके लेवल्स को देखकर ऐसा ही लगता है कि आने वाला जो वीक होगा शानदार होने वाला है, क्योंकि ये पिछले तीन हफ्तों से, तीन से चार हफ्तों से तगड़े रिटर्न्स दे रहा है और बिल्कुल जो ब्रेकआउट हम एक्सपेक्ट कर रहे थे स्टॉक से वो हमें मिलने वाला है कल के दिन, क्योंकि नए वीक की शुरुआत कल से होगी और यहाँ पर एक नया ब्रेकआउट। तो गाइस, यहाँ पर अगर देखें तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर हम इसे डिस्कस कर रहे हैं और आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हो पिछले चार हफ्तों में अच्छे मोमेंटम्स हमें शेयर में देखने को मिले हैं। बिल्कुल यहाँ पर लेवल्स देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर लेवल से हमें एक फॉल देखने को मिला था, यहाँ से एक फॉल आया था, यहाँ से भी एक फॉल। तो यहाँ पर अगर देखें तो एक इम्पॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट ऊपर से यहाँ पर इसे मिल रहा था और यहाँ पर एक चैनल क्रिएट करके शेयर ऊपर की ओर यहाँ पर, अ, मोमेंटम बता रहा है। वही गाइस, यहाँ पर अगर देखें तो ऑलरेडी ये दो से तीन बार रिजेक्शन इस लेवल से झेल चुका है और यहाँ पर अगर देखें तो इस लेवल को इसने ब्रेक करने की पूरी कोशिश की है। तो कल के दिन यहाँ पर कई लोगों की नज़र इस स्टॉक पर हो सकती है। redington एक जानी मानी कंपनी है और यहाँ पर हमें ब्रेकआउट से मतलब है गाइस, यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक में 10 से 15 रुपए तक की एक शार्प रैली हमें देखने को मिल सकती है। 10 से 15 रुपए तक की एक शार्प रैली देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे पहले भी स्टॉक ने हफ्ते हफ्ते भर में ही अब 20 से 30 रुपए तक का मोमेंटम देखने को हमें मिला है, दे दिया है। तो यहाँ पर भी वही मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो गाइज़, यहाँ पर बिल्कुल नया ब्रेकआउट वाला स्टॉक है और यही नहीं, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक inverted head and shoulder pattern भी क्रिएट हुआ था वन वीक के टाइम फ्रेम पर, वो आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, आप खुद ही देख लो।
और यहाँ पर हमने सिर्फ एक ट्रेड लाइन बनाई हुई है, इसे थोड़ा हम जूम करके देख रहे हैं। यहाँ से बिल्कुल रिजेक्शन, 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 बिल्कुल एक head and shoulder type pattern create हुआ। यहाँ पर दो शोल्डर्स है, एक हेड है और उसी के साथ यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिला था, स्टॉक ने सस्टेन भी किया, उसके बाद बूम। और वही कल के दिन इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है तो बिल्कुल एक शार्प रैली देखने को मिल सकती है, क्योंकि आपके मन में एक क्वेश्चन होगा ब्रेकआउट मिलता है तो सडनली रिटेस्ट कर सकता है। बट गाइस यहाँ पर इसे सस्टेन करने में लगभग तीन हफ्ते लग सकते हैं, उतने में आप तगड़ा प्रॉफिट इससे गेन कर सकते हो। तो redington को अपनी वॉच लिस्ट में आप रख सकते हो। वही जो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा वो है power mech project limited. Power mech project limited power sector का ही एक शेयर है। यहाँ पर देखें दो हज़ार एक सौ बयालीस रुपये के अराउंड इस शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ था लास्ट सीजन। और वही की बात करें one thirty five point seventy rupees तक अच्छा मूव बता चुका है six point seventy six percent के हिसाब से। और यहाँ पर वन वीक के टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो ऑलरेडी एक ब्रेकआउट यहाँ पर ये प्रोसीड कर चुका है और बिल्कुल कल के दिन ये ब्रेकआउट ऊपर की ओर कैंडल सस्टेन कर चुकी है, तो कल के दिन की कैंडल एक ह्यूज कैंडल इसमें बन सकती है। तो कल के दिन भी यहाँ पर हंड्रेड टू फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड एक मूव हमें देखने को मिलने वाला है। तो इस स्टॉक पर भी आपको नज़र बनाए रखनी होगी। यहाँ पर अगर देखें तो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी सही मूव यहाँ पर बन रहा है। ऑलरेडी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हुआ था, ब्रेकआउट मिला था, सस्टेन करके स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है गाइस। तो कल के दिन यहाँ पर एक बड़ा मूव power mech project में भी हमें देखने को मिलने वाला है। सो गाइस यहाँ पर बिल्कुल आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, बट यहाँ पर कहीं ना कहीं ये सपोर्ट लेने की है पर्टिकुलर लेवल पे कोशिश करेगा। यहाँ पर जैसे ही ये सपोर्ट लेता है तो एक बड़ा जंप आ सकता है, तो थोड़ा आपको यहाँ पर इस पर फोकस करना हो सकता है। वही अगर बात करें तो जो हमारा नेक्स्ट स्टॉक होने वाला है वो है jtekt। यहाँ पर जे टी एक्ट लिमिटेड भी हम इसे कह सकते हैं। वही अगर बात करें तो स्टॉक का जो प्राइस है, current price last trading season इसने क्लोजिंग दी थी one forty three point ten rupees के अराउंड। यहाँ पर बात करें थ्री पॉइंट सिक्सटी फाइव रुपीज़ तक एक मोमेंटम देखने को मिला टू पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट के हिसाब से। वही बात करें तो स्टॉक में 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर एक शानदार ब्रेकआउट नजर आ रहा है। यहाँ पर फॉलिंग फ्लैग पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं, यहाँ पर एक फॉलिंग वेज पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं। यहाँ से स्टॉक ऊपर गया, इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन लिया, यहाँ से सपोर्ट ले गया, फिर से ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को हमें मिल रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो ब्रेकआउट ऑलरेडी स्टॉक में मिल चुका है। यहाँ पर बिल्कुल एक कंटिन्यू कर सकता है, 145 टू 50, 150 तक भी ये शेयर मोमेंटम बता सकता है। बट उससे भी बड़ी बात आप यहाँ पर देख सकते हो, ऑलरेडी स्टॉक में एक शानदार ब्रेकआउट मिल चुका है।
कितने टाइम फ्रेम पर बात कर रहा हूँ मैं, वन मंथ के टाइम फ्रेम पर। और यहाँ पर अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर लेवल पे रिजेक्शन है, यहाँ पर भी रिजेक्शन है और कहीं ना कहीं एक cup and handle type pattern भी है जिसे हम बुलिश पैटर्न कहते हैं गाइस। बुलिश पैटर्न है एक। और वही अगर देखें तो कप एंड हैंडल पैटर्न बना है तो बिल्कुल यहाँ पर और एक कैंडल बड़ी बन सकती है, फिर उसके बाद स्टॉक सस्टेन करने आ सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल एक बड़ा मोमेंटम कल के दिन शिफ्ट होने वाला है। और वही अगर बात करें तो एक चैनल भी क्रिएट हुआ है जिसे हम राइजिंग वेज टाइप पैटर्न कह सकते हैं और बिल्कुल इसी पैटर्न के हिसाब से ये शेयर मूव कर रहा है। और यहाँ पर एक डबल बॉटम टाइप पैटर्न भी है। तो गाइस यहाँ पर डबल ट्रिपल कंफर्मेशंस है। याद पहले तो वन पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर है, फिर उसके बाद कंफर्मेशन है इस ब्रेकआउट का, फिर उसके बाद कंफर्मेशन है डबल टॉप का। और यहाँ पर कल के दिन इस पर्टिकुलर लेवल को भी ब्रेक कर रहे तो यहाँ पर से एक मोमेंटम, एक तगड़ा स्पाइक हम एक्सपेक्ट इस स्टॉक से कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर जेटी एक्ट इंडिया लिमिटेड की हमने बात की। अब जो बात होगी वो होगी Ircon इंटरनेशनल लिमिटेड की। Ircon इंटरनेशनल लिमिटेड की बात करें, यहाँ पर स्टॉक का जो प्राइस है sixty point ninety five rupees के अराउंड इसने क्लोजिंग दी थी वन पॉइंट फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक। अच्छा मोमेंटम देखने को मिला टू पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट के हिसाब से। वही गाइस बात करें तो वन मंथ के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या हमें देखने को मिल रहा है, शानदार ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शंस है और इस पर्टिकुलर लेवल पे एक सपोर्ट भी। तो गाइस अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद स्टॉक में शानदार ब्रेकआउट ऑलरेडी मिल चुका है। बट यहाँ पर एक चीज़ है, आप लोग सोच रहे होंगे कि ऑलरेडी ये बड़ा स्पाइक दे चुका है, बट यहाँ पर इसने इस शेडो को टच करने की कोशिश की है। तो आप इस, इस सिचुएशन में थोड़ा आपको वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो ऑलरेडी एक रेंज में फंसा हुआ है और इस रेंज का ब्रेकआउट इसे ऑलरेडी एक मिल चुका है। तो यहाँ पर हम एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड रैली हमें सिक्सटी फोर रुपीज़ तक देखने को मिलेगी। सो गाइस यहाँ पर हम चारों ही शेयर्स को लेकर काफ़ी कुछ बातें डिस्कस कर चुके हैं। बट गाइस आप भी डिस्कस कर लेना आपके जो भी कंसल्टेंट होंगे उनसे, क्योंकि इन्वेस्ट करने से पहले खुद का एनालिसिस भी उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.